Hello students, welcome और welcome back to class English simplified and thank you so much for joining us. तो स्टूडेंट्स Class 11th Hornbill book का चैप्टर नंबर सेकंड है We Are Not Afraid To Die, और आज हम इसका एक करेक्टर स्केच देखेंगे कैप्टन गॉर्डन कुक का, जो कि थोड़ा सा शॉर्ट फॉर्म में होगा। इसका एक करेक्टर स्केच ऑलरेडी हम आपको दे चुके हैं स्टूडेंट्स, जो कि आपको चैप्टर की प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। लेकिन कुछ स्टूडेंट्स के कमेंट्स थे कि आप इस करेक्टर स्केच को थोड़ा सा शॉर्ट में दीजिए, तो इसी वजह से ये करेक्टर स्केच हम दोबारा से आपको देने जा रहे हैं। पर जो पहली वीडियो है स्टूडेंट्स, जो कि थोड़ी सी लॉन्ग है, उसमें इस कैरेक्टर के लिए बहुत ही डीप हमने इन्फॉर्मेशन देने की कोशिश की है, तो इसलिए आपसे रिक्वेस्ट है कि आप उसको भी जाकर ज़रूर देखिए। तो स्टार्ट करते हैं। Captain Gordon Cook was a brave captain of a ship. कि जो कैप्टन गॉर्डन कुक हैं ये जहाज़ के बहुत ही बहादुर कैप्टन हैं। He was a 37 years old businessman, और ये 37 ईयर्स के हैं और एक बहुत अच्छे बिजनेसमैन हैं। His wife name was Mary and she was also a very brave lady. और इनकी जो वाइफ है उसका नाम मैरी है और ये भी एक बहुत ही ब्रेव लेडी है जो कि इस शिप की जर्नी में कैप्टन का बखूबी साथ निभाती हैं। He was a father of two beautiful and lovely children. अब ये एक पिता हैं दो सुंदर और प्यारे से बच्चों के। One of them his daughter Suzanne and she was 7 years old. एक तो उनमें से उनकी बेटी है सुजैन जिसका नाम है और वो 7 साल की है। Second was his son Jonathan and he was a 6 years old boy. और जो दूसरा उनका बेटा है जोनाथन और वो अभी केवल 6 साल का है। Gordon was also a narrator of this chapter We Are Not Afraid To Die. अब जो गॉर्डन कुक हैं स्टूडेंट्स, ये इस चैप्टर के नरेटर भी हैं, जो कि आपका चैप्टर है We Are Not Afraid To Die. The captain along with his family set from Plymouth England on a round the world voyage. अब जो ये कैप्टन है ये इंग्लैंड प्लायमाउथ से अपनी फैमिली के साथ एक जर्नी को शुरू करते हैं, जो कि एक पूरी दुनिया की यात्रा है। और ये क्या करते हैं, और ये समुद्र के थ्रू इस यात्रा को पूरा करना चाहते हैं। He wanted to be famous in world. और इस यात्रा के थ्रू एक्चुअली उनका मेन मकसद क्या है स्टूडेंट्स, कि वो पूरी दुनिया में फेमस होना चाहते थे। For 16 years he spent all his leisure time improving his sea farming skills in British water. और वो पिछले 16 साल से जो भी उनका खाली समय, स्पेयर टाइम उनको मिला करता था, तो वो अपनी सी फार्मिंग स्किल्स को सीख रहे थे ब्रिटिश वाटर में। और ये जो ब्रिटिश वाटर जो है स्टूडेंट्स, ये वो एरिया था हिंद महासागर का, जहाँ पर कि हमेशा ये माना जाता था कि वहाँ पर बड़े-बड़े तूफान आते हैं। तो वो इसी एरिया में अपनी सी फार्मिंग स्किल्स को सीख रहे थे कि कैसी भी मुश्किल घड़ी में उनको किस तरीके से मैनेज करना है, और ये वो पिछले 16 साल से कर रहे थे।
He bought a boat, Wave Walker, a 23 meter, 30 ton wooden hulled vessels that had been professionally built. और इसके लिए उन्होंने क्या करा, एक बोट खरीदा जिसका नाम उन्होंने वेव वॉकर रखा। ये 23 मीटर लंबी थी, 30 टन्स वो वुडन लकड़ी की बनी हुई थी, हैवियर थी। और इस बोट को स्टूडेंट्स एक बहुत ही प्रोफेशनल टीम के द्वारा बनाया गया था। When he starting the journey, he was accompanied by his wife, his two children and two crewmen, Larry and Hub. अब जब उन्होंने अपनी जर्नी स्टार्ट करी तो उनके साथ कौन-कौन थे? उनके साथ शिप पर थी उनकी वाइफ मैरी, उनके दोनों बच्चे जोनाथन एंड सुजैन, और उसके साथ साथ उन्होंने दो क्रूमैन भी अपनी हेल्प के लिए लिए, Larry and Hub. Everything was fine in the beginning. शुरुआत में तो सब कुछ उनके साथ बिल्कुल ठीक रहा इस जर्नी में, but soon his ship got caught in a big storm due to which his ship was badly damaged. लेकिन जल्दी ही उनका जो शिप था एक बहुत ही भयानक तूफान की चपेट में आ गया और जिसकी वजह से जो उनका शिप था वो बहुत बुरी तरह से डैमेज हो गया। And the captain and his daughter Suzanne suffered major injuries. और इस सारे केस में क्या हुआ स्टूडेंट्स की जो कैप्टन थे और उनकी बेटी थी वो उनको बड़ी ही मेजर इंजरीज आई, दोनों को बड़ी चोट लग गई। He played the role of a good captain. उन्होंने अपनी लाइफ में एक अच्छे कप्तान का रोल बखूबी निभाया। He proved to be a great father and husband during their rough time amidst all odd situations. कि जितनी भी ऑड सिचुएशंस उनके साथ बीच में चल रही थी उन्होंने ये प्रूव कर दिया स्टूडेंट्स कि वो एक अच्छे फादर हैं और उसके साथ साथ एक अच्छे हस्बैंड भी हैं। He didn't lose his composure in this time of crisis. और संकट की इस घड़ी में उन्होंने अपना आपा बिल्कुल भी नहीं खोया। And used his prudence to succeed in saving the lives of all the people on the ship. और जहाज़ पर जितने भी लोग मौजूद थे उनकी ज़िंदगी को बचाने के लिए उन्होंने अपनी समझदारी का परिचय दिया। He used the knowledge of his sea farming skills. अब उन्होंने अपनी सी फार्मिंग स्किल्स की नॉलेज को यूज़ किया जो कि वो पिछले 16 साल से सीख रहे थे। He worked on winds and directions and put his ship on a path by which he managed to reach an island. अब उन्होंने जो वहाँ पर तूफ़ानी हवा चल रही थी और जो डायरेक्शंस थी जो कि उन्हें पता नहीं चल रही थी, तो इस पर थोड़ा सा काम किया और उन्होंने पूरा एक अनुमान के साथ, अंदाजे के साथ अपने शिप को एक रास्ते पर छोड़ दिया और वो रास्ता उनके अकॉर्डिंग उनको एक आइलैंड पर लेकर जाना था और जिसमें वो सफल भी हो गए और उनका जहाज़ जो था एक आइलैंड पर पहुंच गया। He proved that he is the best captain of this world. और इस तरीके से उन्होंने ये साबित कर दिया कि वो इस पूरी दुनिया के बेस्ट कैप्टन हैं। John called him the best daddy in the whole world and the best captain. और उनका जो बेटा जॉन है उन्होंने उन्हें क्या कहा, उन्होंने कहा कि डैडी आप पूरी दुनिया के बेस्ट कैप्टन हो और उसके साथ साथ आप पूरी दुनिया के बहुत अच्छे फादर भी हो, क्योंकि ये कैप्टन गॉर्डन कुक की ही समझदारी थी और उनका साहस था कि इस मुश्किल घड़ी में जबकि वो इतना ज़्यादा इंजर्ड हो चुके थे तो इसके बावजूद वो अपने परिवार की, अपने बच्चों की और अपने दोनों क्रूमेंट्स की लाइफ बचाने में सफल हो गए और अपने जहाज़ को, टूटे फूटे जहाज़ को उन्होंने एक आइलैंड पर पहुंचाने में आखिरकार सफलता हासिल कर ली। तो स्टूडेंट्स, ये था एक छोटा सा character sketch Captain Gordon Cook का। उम्मीद है आपको अच्छे से क्लियर हुआ होगा। वीडियो को लाइक कमेंट शेयर जरूर कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कीजिए, ऑल पर हिट कीजिए ताकि आने वाला हर वैल्यूएबल वीडियो आप तक पहुंचे। मिलते हैं हम आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में। Keep watching, stay connected. Thank you.